Hello friends, welcome to IT4U. I hope आप सभी अच्छे होंगे। गाइस, मैं काफ़ी टाइम से वीडियोस अपलोड नहीं कर पा रहा था फॉर सम रीज़न, बट अब से मैं कोशिश करूंगा कि MCSA की प्लस उससे रिलेटेड सारे कोर्सेज की वीडियोस आपको रेगुलर मिलते रहें। सो गाइस, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस की। गाइस, मेरे पास जो ईमेल्स आए हैं और जो मेरी वीडियोस पे कमेंट्स आ रहे हैं, मैं वहाँ पर देख रहा हूँ कि अभी भी काफ़ी लोगों को hyperv के virtualswitchmanager में एक्सटर्नल स्विच को लेके काफ़ी प्रॉब्लम्स हैं, यानी कि काफ़ी उन लोगों को अभी कंफ्यूजन हैं। तो गाइज, यहाँ पे हम लोग ये देखेंगे कि हम लोग अगर एक्सटर्नल स्विच बना रहे हैं तो उसकी एक्चुअल में रिक्वायरमेंट क्या है। अगर आप मल्टीपल एक्सटर्नल स्विचेस बनाना चाहते हैं तो आप कैसे बना सकते हैं। और उसके अलावा मैं देख रहा हूँ कि काफ़ी सारे लोगों को प्रॉब्लम आ रही है विंडोज़ 10 की hyperv की वर्चुअल मशीन डाउनलोड करने के लिए, यानी कि अब वो माइक्रोसॉफ्ट की वेबसाइट पर अवेलेबल नहीं है। तो आज इस बारे में हम बात करेंगे कि उसके अल्टरनेटिव्स क्या है और कैसे हम लोग virtualswitchmanager में एक्सटर्नल स्विच अगर हमें बनाने हैं मल्टीपल तो हम कैसे बनाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो गाइज, I hope आपने डे 3 की virtualswitchmanager की वीडियो ज़रूर देखी होगी। वहाँ पर मैंने एक्सप्लेन किया था कि virtualswitchmanager क्या है और ये कैसे काम करता है। तो गाइज, आज की इस वीडियो में हम लोग ये देखते हैं कि अगर आपको मल्टीपल एक्सटर्नल स्विचेस बनाने हैं तो वो आप कैसे बना सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको अपनी फिजिकल मशीन का नेटवर्क अडेप्टर्स दिखा देता हूँ। यानी कि यहाँ पर आप देख रहे हैं जो नेटवर्क कनेक्शंस हैं, तो यहाँ पर आप देख रहे हैं एक ब्लूटूथ का कनेक्शन है, दूसरा ईथरनेट है और थर्ड जो है वो वाईफाई है। यानी कि यहाँ से आप इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि ये कनेक्शन ब्लूटूथ के लिए है और ये ईथरनेट जो आप देख रहे हैं ये आर जे फोर्टी फाइव का जो पोर्ट है ये उसको रिप्रेजेंट कर रहा है एंड ये हमारा वाईफाई अडेप्टर है। तो गाइस, फॉर एग्जांपल अब अगर आप यहाँ पर एक एक्सटर्नल स्विच बनाना चाहते हैं, अगर आप यहाँ पर एक एक्सटर्नल स्विच बनाएंगे तो आपको कैसे बनाना है। तो मैं यहाँ से एक्सटर्नल स्विच को सेलेक्ट कर लेता हूँ और उसके बाद यहाँ से करता हूँ क्रिएट वर्चुअल स्विच। तो गाइस, यहाँ पर फॉर एग्जांपल मैं इसको नाम देता हूँ IT4U external switch और सेम मैं नोट्स में भी कॉपी कर देता हूँ। यहाँ पर आप कोई भी नोट्स दे सकते हैं, ये सिर्फ रेफरेंस के लिए है। और गाइस, इससे नीचे आप देख रहे हैं यहाँ पे connection type, what do you want to connect this virtual switch to, यानी कि इस वर्चुअल स्विच को, ये एक्सटर्नल स्विच हम जो बना रहे हैं, आप किसके साथ कनेक्ट करना चाहते हैं। यानी कि यहाँ पर देखिए लिस्ट में आपके पास दो कनेक्शन आ रहे हैं, एक ईथरनेट कनेक्शन आ रहा है और एक वाईफाई आ रहा है। यानी कि अगर मैं ये बात करूँ यहाँ पर, यहाँ पर आप इन दोनों के साथ ही एक्सटर्नल स्विच बना सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं ईथरनेट के साथ में यहाँ पर एक एक्सटर्नल स्विच बना देता हूँ। तो यहाँ पर मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ, ethernet connection, click on okay, yes. तो यहाँ पर अगर आप, आप देखेंगे virtualswitchmanager के अंदर IT4U external switch बन चुका है। और अगर आप इसकी डिटेल देखेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो एक्सटर्नल स्विच बना है ये इस अडेप्टर के साथ बना है, यानी कि ये जो R J forty five physical connection, यानी कि जो फिजिकल पोर्ट है मेरे लैपटॉप के अंदर, उसके साथ बना है। सेम चीज़ अगर आप यहाँ पर जाकर देखेंगे तो देखिए यहाँ पर भी इस नाम से ये अडेप्टर आ गया है, V ethernet IT4U external switch. तो गाइज, अभी कुछ लोग यहाँ पर क्या गलती कर रहे हैं कि वो एक और नया वर्चुअल स्विच बना रहे हैं यहाँ से एक्सटर्नल। तो अगर आप एक्सटर्नल को यहाँ से चूज करेंगे, क्रिएट वर्चुअल स्विच करेंगे एंड फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर नाम देता हूँ IT4U external switch 2। और फिर गाइज यहाँ पर देखिए what do you want to connect this virtual switch to, यानी कि किसके साथ आपको ये कनेक्ट करना है। अब हम ऑलरेडी इसके साथ एक वर्चुअल स्विच बना चुके हैं एक्सटर्नल। अगर मैं फिर से इसको यहाँ पर सेलेक्ट करता हूँ और अप्लाई करूँगा, अगर मैं इसको क्लिक करता हूँ येस, तो देखिए यहाँ पर एरर आ गया, error applying virtual switch properties changes failed while adding virtual ethernet switch connection. See details पे आप करेंगे तो यहाँ देखिए external Ethernet adapter Intel R Ethernet connection is already bound to the Microsoft virtual switch protocol. इसका मतलब ये है गाइस कि हम लोग ऑलरेडी एक IT4U external switch इसके साथ बना चुके हैं, यानी अगर आपको दूसरा कनेक्शन यहाँ पे एक्सटर्नल बनाना है तो यहाँ पे आपको कोई physical USB to Ethernet card लगाना पड़ेगा या कोई अडेप्टर लगाना पड़ेगा। यानी कि गाइस जब भी मैं एक्सटर्नल स्विच बनाता हूँ मल्टीपल, तो it means कि मेरे पास मेरी फिजिकल मशीन पे एक RJ45 port है, जो कि ये पोर्ट आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। जब भी मैं मल्टीपल बनाता हूँ तो उसके साथ मैं एक्सटर्नल अडेप्टर्स यूज़ करता हूँ। अब वो मल्टीपल अडेप्टर किस तरह के हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये मेरे पास दो अडेप्टर हैं। इसमें आप देख सकते हैं ये USB A है एंड यहाँ पर जो है ये USB C है, और ये आप देख सकते हैं कि ये RJ45 के पोर्ट हैं, यानी कि यहाँ पर मैं यहाँ फिजिकल जो केबल है वो कनेक्ट कर सकता हूँ। तो फॉर एग्जांपल अभी मैं क्या करता हूँ कि यहाँ पर एक अडेप्टर को कनेक्ट कर देता हूँ। अगर आप यहाँ पे कनेक्शन में जाके देखेंगे तो अभी मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर एक अडेप्टर को कनेक्ट कर देता हूँ। तो गाइस देखिए यहाँ पर ईथरनेट 2 का जो एक अडेप्टर है वो यहाँ पर शो कर रहा है, यानी कि Realtek USB GBE family controller. तो अब मैं क्या करता हूँ गाइस, यहाँ से चलते हैं hyperv स्विच मैनेजर पर। अब अगर मैं IT4U external switch 2 में यहाँ से सेलेक्ट कर लूँगा हमारे अडेप्टर को, ये यहाँ पर इसलिए शो नहीं कर रहा है क्योंकि अभी हम लोगों ने यहाँ से रिफ्रेश नहीं किया, तो मैं इसको यहाँ से कैंसिल कर देता हूँ एंड फिर से hyperv स्विच मैनेजर को यहाँ से ओपन कर लेता हूँ। तो अभी हमें क्या करना है, एक और एक्सटर्नल स्विच बनाना है। यहाँ से मैं क्रिएट न्यू स्विच कर देता हूँ and IT4U external switch 2। तो यहाँ पर गाइस आप देख सकते हैं कि अब ये लिस्ट में यहाँ पर आ रहा है, यानी कि Realtek USB GBE family controller. अब अगर मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ, इसको मैं यहाँ से कर दूँ अप्लाई, यस, तो देखिए यहाँ पर ये स्विच 2 क्रिएट हो गया है। सेम उसी तरह अगर मैं यहाँ पर जाके देखूंगा तो देखिए गाइस यहाँ पर भी आ गया ये IT4U external switch 2। तो कहने का मतलब ये है गाइस, अगर आप एक्सटर्नल स्विच बना रहे हैं तो आपके पास उतने पोर्ट्स भी अवेलेबल आपकी फिजिकल मशीन पर होने चाहिए। अब अगर मैं यहाँ पे तीसरा कनेक्शन बनाना चाहता हूँ फॉर एग्जाम्पल, तो मैं गाइस क्या करता हूँ, यहाँ पर एक और अडेप्टर को कनेक्ट कर देता हूँ। तो गाइस देखिए यहाँ पर एक और ईथरनेट 3 आ गया, यानी कि ये मैंने एक और फिजिकल अडेप्टर कनेक्ट कर दिया अपने लैपटॉप के साथ। और सेम उसी तरह मैं यहाँ पर क्या करूँगा, इसको एक बार ओके करके रिफ्रेश कर लेते हैं, यानी फिर से जाते हैं हमारे virtualswitchmanager पर। यहाँ पे एक्सटर्नल स्विच आप देख रहे हैं, यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, क्रिएट एक और IT4U external switch 3 बना लेते हैं। अब यहाँ पे देखिए आपको लिस्ट में एक और यहाँ पर एक यूएसबी अडेप्टर देखने को मिल रहा है, यानी कि Realtek USB GB family controller hash two, यानी कि ये दूसरा यूएसबी मैंने यहाँ पर कनेक्ट किया है। अब इसको मैं सेलेक्ट करके अगर अप्लाई करता हूँ तो एक और यहाँ पर आप जो है एक्सटर्नल स्विच यहाँ पर देख पाएंगे।
अब मैं इसको करता हूँ क्लिक ओके एंड यहाँ पर जाने के बाद फॉर एग्जांपल मैं जाता हूँ अपने डीसी में, सेटिंग्स में आपको जाना है। तो अभी मैंने यहाँ पर कोई भी नेटवर्क अडेप्टर को सेलेक्ट नहीं किया है, तो मैं यहाँ से चूज़ कर सकता हूँ कि मुझे कौन से वाला नेटवर्क अडेप्टर चाहिए। फॉर एग्जांपल मैंने मेन तो मेरे पास है I T for you external switch, ये मैंने यहाँ पर ऐड कर दिया। अब आप यहाँ पे एक और स्विच यानी कि डबल मल्टीपल या ट्रिपल यहाँ पर आप स्विच इस सर्वर पर लगाना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे जाना है ऐड हार्डवेयर में, network adapter, click on add. तो ये देखिए यहाँ पर एक और अडेप्टर आ गया है, यहाँ पर देख सकते हैं आप। यहाँ से आप सेकंड को सेलेक्ट कर लीजिए, एक और थर्ड आपको ऐड करना है, ऐड हार्डवेयर में जाइए, नेटवर्क अडेप्टर को चूज़ करना है, ऐड, यहाँ से आप थर्ड वाले को ऐड कर लीजिए एंड अप्लाई, ओके। तो अब अगर आप इस मशीन को रन करेंगे तो इस मशीन के अंदर आपको तीनों कनेक्शन दिखाई देंगे। तो गाइस यहाँ पर देख सकते हैं आपके पास तीनों कनेक्शन यहाँ पर आ रहे हैं, यानी कि आप मल्टीपल एक्सटर्नल स्विचेस बनाना चाहते हैं तो उतने ही पोर्ट्स आपके लैपटॉप पर फिजिकली अवेलेबल होने चाहिए। तो गाइज़ ये मैंडेटरी नहीं है किसी भी प्रैक्टिकल के लिए। अगर आपको इस तरह की कोई रिक्वायरमेंट है तो मैंने जैसा कि आपको पहले भी एक्सप्लेन किया था, एक्सटर्नल स्विच आप तब बनाइए जब आपके पास रिसोर्सेज अवेलेबल है। और जितने भी प्रैक्टिकल आपको करना है, अगर एक्सटर्नल स्विच अगर आप बनाना चाहते हैं तो आप क्या कीजिए, इंटरनल स्विच बना लीजिए। अगर मैं यहाँ से इंटरनल बनाता हूँ तो इंटरनल आप मल्टीपल कितने ही बना सकते हैं। देखिए यहाँ पर इंटरनल और प्राइवेट में हमें कुछ भी चूज़ करने के लिए नहीं बोल रहा। अगर आप एक्सटर्नल यहाँ से चूज़ करेंगे तभी ये बोलेगा कि हमें ये बताइए कि कौन से अडेप्टर के साथ आपको एक्सटर्नल स्विच बनाना है, क्योंकि वो कम्युनिकेट करेगा बाहर की मशीन से भी और आपके ग्लोबल इंटरनेट से भी। तो उसके पास एक गेटवे होना चाहिए, यानी कि उसके पास एक रास्ता होना चाहिए जहां से वो आउट करेगा कनेक्शन के लिए, इनकमिंग आउटगोइंग के लिए। अगर आप इंटरनल की बात करते हैं तो ये इंटरनल मशीन के लिए हो गया, यानी कि physical machine plus virtual machine आप इसे कनेक्ट कर पाएंगे। तो देखिए इसमें यहाँ पर कोई भी कनेक्शन आपको बनाने के लिए नहीं बोल रहा, वो कुछ नहीं पूछ रहा है कि यहाँ पे किसी अडेप्टर के साथ बनाना है या नहीं बनाना है। और प्राइवेट में तो जैसा आपको बताया सिर्फ वो प्राइवेट सिर्फ मशीन टू मशीन के लिए, यानी कि जो वी एम टू वी एम के लिए जो वर्चुअल मशीन है। तो I hope यहाँ तक आपको ये क्लियर हो गया होगा कि अगर आप एक्सटर्नल स्विचेस बनाना चाह रहे हैं, यानी कि मल्टीपल एक्सटर्नल स्विचेस बनाना चाह रहे हैं, तो उतने ही अडेप्टर आपके पास यहाँ पर अवेलेबल होने चाहिए सेपरेट नेटवर्क के लिए। लेकिन किसी भी प्रैक्टिकल के लिए आपको ये करने की जरूरत नहीं है, आप यहाँ से इंटरनल नेटवर्क पे जाइए और यहाँ से कितने भी स्विचेस बना लीजिए, क्योंकि हमें प्रैक्टिकल तो सिर्फ अपने physical machine plus virtual machine के साथ करना है। अगर आपके पास एक्सटर्नल अडेप्टर्स अवेलेबल है तो आप यहाँ से एक्सटर्नल अडेप्टर्स को बना सकते हैं। और गाइस अगर आप अपनी किसी मशीन पर इंटरनेट चलाना भी चाहते हैं, अगर कोई रिक्वायरमेंट है या आप विंडोज़ एक्टिवेट करना चाहते हैं, तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं कि यहाँ से एक और स्विच बना लीजिए, एक्सटर्नल स्विच, क्रिएट स्विच, और यहाँ पर आप देखेंगे तो आपके पास यहाँ पे वाईफाई का एक अडेप्टर जो है वो अवेलेबल है। यानी एक तो आपकी फिजिकली मशीन में होगा, यानी कि जो भी आर जे फोर्टी फाइव है, उसके अलावा एक वाईफाई कनेक्शन का अडेप्टर भी यहाँ पर शो कर रहा है। और इसको आप नाम दे दीजिए वाईफाई, यानी कि ये अडेप्टर अगर आप बनाते हैं तो आप अपनी वर्चुअल मशीन पर इंटरनेट चला पाएंगे अपने वाईफाई के थ्रू। यानी अगर मैं यहाँ से इसको कनेक्ट कर देता हूँ एंड क्लिक अप्लाई, यस, तो देखिए यहाँ पर एक वाईफाई का एक नया अडेप्टर बन गया है। तो इस वाईफाई के अडेप्टर को मैं जिस भी मशीन के साथ कनेक्ट करूँगा उस पर इंटरनेट चलना स्टार्ट हो जाएगा। अगर आपकी रिक्वायरमेंट है कि आपको अपने वीएम पे इंटरनेट चलाना है तो आप इस वाईफाई अडेप्टर को भी चूज़ कर सकते हैं। यानी कि आपको एक्सटर्नल अडेप्टर्स खरीदने की भी ज़रूरत नहीं है, यानी कि USB to Ethernet port अगर आपको अलग से चाहिए तो आपको खरीदने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे जाइए, आप वाईफाई से कनेक्ट कर लीजिए। I hope यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। तो चलिए आप स्टार्ट करते हैं कि जो लोग प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं कि जो विंडोज़ 10 को डाउनलोड नहीं कर पा रहे हैं उनके लिए अभी क्या अल्टरनेटिव ऑप्शंस हैं। तो गाइस जैसे कि मैंने आपको बताया था कि आपको विंडोज़ 10 कैसे डाउनलोड करनी है, यानी कि आपको गूगल पे जाना और वहाँ पर आपको लिखना है विंडोज़ 10 वीएम डाउनलोड। तो मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर एक लिंक आएगा एज डेवलपर के लिए, यानी कि अब वो लिंक यहाँ पर अवेलेबल नहीं है माइक्रोसॉफ्ट एज डेवलपर्स वाला। यहाँ पर अगर मैं जाता हूँ download as Windows virtual machine, तो यहाँ पे जाने के बाद आपके पास यहाँ पर सिर्फ यही ऑप्शन आ रहे हैं, यानी कि get a Windows 11 development environment, download a virtual machine. और अगर मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ hyperv जनरेशन 2, यानी कि इस पे अगर मैं डाउनलोड करता हूँ इसको, तो देखिए ये यहाँ पर डाउनलोड कर स्टार्ट हो गई है, बट मैं इसको पहले ही डाउनलोड कर चुका हूँ, यानी कि ये विंडोज़ 11 की वीएम है, ये विंडोज़ 10 नहीं अवेलेबल है यहाँ पर। और गाइस किस लिए अवेलेबल नहीं है वो यहाँ पर, क्योंकि अब माइक्रोसॉफ्ट भी चाहता है कि सारे लोग विंडोज़ 11 पे स्विच कर चुके हैं, तो अभी टेस्टिंग इन्वायरमेंट के लिए भी या प्रैक्टिस इन्वायरमेंट के लिए भी लोग विंडोज़ 11 का यूज़ करें। यानी कि विंडोज़ 10 अभी काफ़ी कंपनीज में यूज़ नहीं हो रही है, अब सब लोग विंडोज़ 11 पे स्विच कर चुके हैं, लेकिन फिर भी कुछ लोग अभी है जो विंडोज़ 10 यूज़ कर रहे हैं। और गाइस अगर आप भी विंडोज़ 10 यूज़ कर रहे हो और आप चाहते हैं कि जो वीएम अब अवेलेबल नहीं है, सेम वही वीएम को आप टेस्टिंग के लिए भी यूज़ करना चाहते हैं, तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके मेरे व्हाट्सएप चैनल का लिंक ले सकते हैं। वहाँ पर मैंने गूगल ड्राइव का लिंक दिया हुआ है जहाँ से आप वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो मेरी रिकमेंडेशन ये है, अगर आप विंडोज़ 11 पे ही आगे की टेस्टिंग करते हैं या आगे की प्रैक्टिस करते हैं तो वो आपके लिए भी बेटर होगा, क्योंकि ऐसे इन्वायरमेंट में कहीं भी अगर आप जाते हैं, अगर आपको वहाँ पर विंडोज़ 11 मिलती है तो वो आपके लिए कोई चीज़ नई नहीं होगी, क्योंकि आप उस पर ऑलरेडी प्रैक्टिस कर चुके हैं। लेकिन फिर भी अगर आप दोनों पे करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। आप मेरे व्हाट्सएप चैनल पे जाके डाउनलोड लिंक ले सकते हैं वहाँ से और उस वीएम को डाउनलोड कर सकते हैं। तो जैसे कि मैंने बताया कि अभी मैं ये hyperv ऑलरेडी डाउनलोड कर चुका हूँ विंडोज़ 11 के लिए। तो चलिए मैं आपको शो करता हूँ कि कैसे हम लोग विंडोज़ 11 की इस मशीन को अपने hyperv मशीन पर ऐड करेंगे। तो उसके लिए चलता हूँ मैं अपने hyperv मैनेजर पर, और उससे पहले गाइस मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि यहाँ पर मैंने ये विंडोज़ 11 की जो मशीन है वो डाउनलोड कर ली है। तो मैं यहाँ से इसको एक्सट्रैक्ट कर लेता हूँ। तो गाइस देख सकते हैं यहाँ से मैंने इसको एक्सट्रैक्ट कर लिया है। तो अब क्या करते हैं, अब चलते हैं हमारी hyperv मशीन पर। तो यहाँ से मैं एक नई मशीन क्रिएट करूँगा।
और इसको मैं नाम देता हूँ विंडोज़ 11 M1। और गाइस यहाँ से मैंने जो मशीन मैंने जो सेव की है उसकी लोकेशन चेंज कर दी है बिकॉज मैंने सारी मशीन जो है वो अलग ड्राइव में रखी है। यहाँ से मैं क्लिक करता हूँ नेक्स्ट। तो गाइज़ यहाँ पे आपको ध्यान देना है कि विंडोज़ 10 की जो वीएम मशीन हम लोग ऐड करते थे यहाँ पर वो जनरेशन 1 के साथ करते थे, लेकिन विंडोज़ 11 में आपको जनरेशन 2 सेलेक्ट करना है। जैसा कि हम लोग विंडोज़ सर्वर के लिए भी जनरेशन 2 चेक करते हैं और विंडोज़ 11 के लिए भी हमें जनरेशन 2 को चूज़ करना है। तो यहाँ से मैं क्लिक करूँगा नेक्स्ट। यहाँ से आप अपनी मेमोरी डिफाइन कर सकते हैं, यानी कि जितनी भी रैम आप उसको देना चाहते हैं वो डिफाइन कर सकते हैं और इस ऑप्शन को आपको अनटिक कर देना है। मैं यहाँ से फिर इसे क्लिक करूँगा नेक्स्ट। यहाँ से आप जो भी कनेक्शन आपने बनाया हुआ है, जो अडेप्टर जो आपने बनाया हुआ है वो आप यहाँ से अभी भी ऐड कर सकते हैं और अगर आप अभी नहीं करना चाहते तो आप लेटर ऑन भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं फिर से क्लिक करूँगा नेक्स्ट। अब गाइज हमें यहाँ से अब वीएम को चूज़ करना है, यानी कि वो ऑलरेडी क्रिएटेड है हमारे पास, यानी कि वो ऑलरेडी वीएम हार्ड ड्राइव है उसकी हमारे पास। तो यहाँ से मैं जाके उस लोकेशन को चूज़ कर लेता हूँ। तो यहाँ से देखिए हम लोगों ने एक्सट्रैक्ट किया था इसको, मैं यहाँ से इस मशीन को चूज़ कर लेता हूँ। Click on open, next and finish. अब गाइस क्या करूँगा मैं यहाँ से इस मशीन को स्टार्ट कर लेता हूँ, स्टार्ट। तो इस मशीन पर आपके पास किसी भी तरह का कोई पासवर्ड नहीं होगा। जैसे कि हम लोगों ने विंडोज़ 10 पे देखा था एक डिफ़ॉल्ट पासवर्ड होता था, लेकिन विंडोज़ 11 के लिए कोई डिफ़ॉल्ट पासवर्ड नहीं है। हाँ, अगर आप चूज़ करना चाहते हैं यानी कि सेट करना चाहते हैं पासवर्ड, वो आप ज़रूर कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर आपके पास साइन इन का ऑप्शन आ रहा है। अगर मैं इस पर क्लिक करता हूँ साइन इन, तो यहाँ से बाय डिफ़ॉल्ट लॉगिन हो जाएगा। तो गाइज़ यहाँ से आप देख सकते हैं कि हमारे पास यहाँ पर किसी भी तरह की कोई पासवर्ड की रिक्वायरमेंट नहीं है, यानी कि हमें यहाँ से कोई पासवर्ड नहीं एंटर करना पड़ा और ये मशीन जो हमारी रेडी हो गई है। तो गाइज़ मेरी रिकमेंडेशन यही है कि अगर आप विंडोज़ 10 यूज़ करना चाहते हैं आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मेरी रिकमेंडेशन है विंडोज़ 11 आप यूज़ करें ज़्यादा बेटर है, बिकॉज अगर आप कहीं भी जाते हैं किसी नए इन्वायरमेंट में तो वहाँ पर अगर आपको विंडोज़ 11 मिलती है तो भी आप ईजिली कर पाएंगे, क्योंकि आप उससे ऑलरेडी फैमिलियर हो चुके होंगे। तो यहाँ से मैं चेक कर लेता हूँ कि हमारी जो ये मशीन है, यानी कि हमारे जो ऑपरेटिंग सिस्टम है कौन सा एडिशन है, यानी कि विंडोज़ 11 कौन सा एडिशन है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं विंडोज़ 10 का हमारा जो ये एंटरप्राइज एडिशन है। तो गाइस ये आपके ऊपर है, अगर आप विंडोज़ 11 यूज़ करना चाहते हैं विंडोज़ 11 भी कर सकते हैं, विंडोज़ 10 करना चाहते हैं तो विंडोज़ 10 भी कर सकते हैं। सो गाइस विंडोज़ 10 को डाउनलोड करने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में जाके मैंने लिंक दे दिया है, वहाँ से आप मेरे व्हाट्सएप चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं और विंडोज़ 10 का डाउनलोड लिंक वहां से आप कॉपी कर सकते हैं। आई होप आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ शेयर ज़रूर करें और आगे आने वाले और कंटेंट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching. तो चलिए मिलते हैं आपसे MCSA की नेक्स्ट वीडियो में।